Biharboard11thDecember मासिक परीक्षा का देख सकते हैं दोस्तों, economics का ओरिजिनल question paper है, अर्थशास्त्र का ओरिजिनल question paper है दोस्तों। 100% इस वीडियो में आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। यही आएगा एग्जाम में दोस्तों, 100% गारंटी लेता हूं, ओरिजिनल question paper है। चलिए फटाफट आपको रट लेना है दोस्तों, ठीक है ना। पूरा ऑब्जेक्टिव मैं आपको बताऊंगा, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दिखाऊंगा आंसर के साथ। देख सकते हैं 1 से 30 तक आपका प्रश्न रहेगा, जिसमें 25 ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है ओ एम आर सीट पे, ठीक ना। लेकिन मैं आपको तीसों ऑब्जेक्टिव का आंसर बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है, रट के जाना है, यही पेपर आएगा। एक नंबर में सवाल है, निम्नलिखित में से किसकी सहायता से बहुलक को ज्ञात किया जा सकता है? तो इसका आंसर जो है दोस्तों एक का आपका बी हो जाएगा, आयात चित्र, ठीक ना। दो नंबर प्रश्न का रहा है, आंकड़ों का चित्रमय प्रदर्शन क्या कहलाता है? तो दो का आंसर आपका सी हो जाएगा, प्रस्तुतिकरण, ठीक ना। रटते जाइएगा, ओरिजिनल question paper है। तीन नंबर का रहा है कि फेमा कब लागू हुआ? तो तीन का आंसर आपका डी हो जाएगा, 2000, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। चार नंबर का रहा है, गरीबी वो उन्मूलन किस पंचवर्षीय योजना का प्रमुख उद्देश्य था? तो चार का आंसर आपका डी हो जाएगा, पांचवी, ठीक ना। छः नंबर का रहा है, माध्यिका समंक श्रेणी को कुल कितने बराबर भागों में बांटती है? तो पाँच का आंसर आपका ए हो जाएगा, दो। छः नंबर प्रश्न का रहा है, लघु उद्योग की अधिकतम निवेश सीमा क्या है? तो छः का आंसर आपका सी हो जाएगा, पाँच करोड़। ओरिजिनल question paper है, पूरा रट लेना है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव। सात नंबर का रहा है, भारत की पहली औद्योगिक नीति कब लागू हुई? तो सात का आंसर जो है आपका सात का बी हो जाएगा, उन्नीस सौ अड़तालीस। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, आठ नंबर। आठ नंबर का रहा है, किसी वर्ग की उच्च और निम्न सीमा के अंतर को क्या कहते हैं? तो आठ का आंसर आपका बी हो जाएगा, वर्ग अंतराल। नौ नंबर का रहा है, भारत में आर्थिक सुधार कब प्रारंभ हुए? तो नौ का आंसर आपका नौ का आंसर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यानवे। अगला प्रश्न आपका दस नंबर का है, निम्न में से किस क्षेत्र में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफ डी आई सर्वाधिक हुआ? तो दस का आंसर आपका सी हो जाएगा, सेवा क्षेत्र। ग्यारह का है, निर्यात आयात बैंक कब स्थापित हुआ? तो इसका आंसर जो है ग्यारह का आपका सी हो जाएगा, उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी, ठीक। चलिए बारह नंबर का एलपीजी नीति में जी का क्या अभिप्राय है? तो बारह का आंसर आपका बी हो जाएगा, वैश्वीकरण। तेरह नंबर का है, श्रेणी में सर्वाधिक बार आने वाली संख्या को क्या कह, कहा क्या कहती, आ, कही जाती है? तो तेरह का आंसर जो आपका तेरह का आंसर डी हो जाएगा बहुलक। चौदह का रहा है कि दस कोमा आठ कोमा उन्नीस कोमा चौदह एवं पंद्रह की माध्यिका का मूल्य क्या है? तो इसका आंसर जो है आपका चौदह का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा इसका आंसर है, ठीक है ना, आप लोग पे छोड़ दिए, आप लोग बताइएगा। पंद्रह नंबर का रहा निम्न में से किन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है? तो पंद्रह का आंसर आपका बी हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन। सोलह नंबर का रहा वर्तमान में सरकार के थिंक टैंक के रूप में कौन सी संस्था कार्य कर रही है? तो सोलह का आंसर आपका डी हो जाएगा नीति आयोग। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, सत्रह नंबर का रहा एम आर टी पी अधिनियम के स्थान पर किस अधिनियम को लागू किया गया? तो सत्रह का आंसर आपका सी हो जाएगा प्रतियोगिता अधिनियम। अठारह का रहा वर्तमान में कितने उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित हैं? तो अठारह का आंसर आपका बी हो जाएगा दो। चलिए उन्नीस नंबर का रहा भारत का पहला निर्यात प्रस-, प्रसंस्करण क्षेत्र कहाँ स्थापित हुआ? तो उन्नीस का आंसर आपका ए हो जाएगा कांडला। चलिए अगला प्रश्न आपका बीस नंबर का रहा है निम्न में से कौन महारत्न कंपनी है? तो बीस का आंसर जो आपका ए हो जाएगा हिंदुस्तान पेट्रोलियम कार कारपोरेशन। इक्कीस नंबर का रहा है निम्न में से क्या स्थिति संबंधी माध्य है? तो इक्कीस का आंसर आपका ए हो जाएगा समांतर माध्य। बाईस का रहा है महालनोबिस का औद्योगिक विकास मॉडल किस पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया? तो इसका आंसर आपका बाईस का बी हो जाएगा द्वितीय। चलिए तेईस नंबर का रहा है नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो तेईस का आंसर आपका ए हो जाएगा प्रधानमंत्री। चौबीस का रहा है प्रतिदर्श के आकार के बढ़ने पर सामान्यतः प्रतिदर्श त्रुटि, तो इसका आंसर जो आपका चौबीस का आंसर बी हो जाएगा घटती है। पच्चीस नंबर का रहा है कि नीली नीली क्रांति का संबंध निम्न में से किसके उत्पादन से है? तो पच्चीस का आंसर आपका सी हो जाएगा मछली उत्पादन। छब्बीस का रहा है अब तक कितनी बार भारतीय मुद्रा का उन्मूलन सरकार द्वारा किया गया है? तो छब्बीस का आंसर आपका सी हो जाएगा चार। सत्ताईस का रहा है निम्न में से कौन गैर संस्थागत वित्त का स्रोत है? तो सत्ताईस का आंसर आपका सी हो जाएगा साहूकार। अगला प्रश्न रहा आपका अट्ठाईस नंबर, गरीबी के दुष्चक्र की धारणा किसने दी? तो अट्ठाईस का आंसर आपका बी हो जाएगा रेग रेगनर नर्क्स। उनतीस का राय उन्नीस सौ छप्पन की औद्योगिक नीति में उद्योगों उद्योगों को कितने वर्गों में बांटा गया था? तो उनतीस का आंसर जो है आपका उनतीस का बी हो जाएगा तीन। तीस नंबर का आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक कौन है? तो तीस का आंसर आपका डी हो जाएगा एडम स्मिथ। तो दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर बहुत जल्द हम निकाल के अपलोड कर देंगे, तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा।